हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आज मैं सुबह सुबह उठा और मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी बियर्ड सेट कर लूँ ताकि मैं वीडियो में अच्छा दिख पाऊँ। तो बियर्ड ट्रिम करते करते मेरे दिमाग में ख्याल आया कि क्यों ना मैं आप लोगों के लिए trimmer की बाइंग गाइड बनाऊं इन डेप्थ डिटेल। तो ऐसे में ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं ताकि मैं आपको बता पाऊं कि trimmer बाय करने से पहले आपको कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो कंसिडर करने चाहिए। ये वीडियो बनाने से पहले दोस्तों मैंने काफ़ी रिसर्च करी है trimmer के ऊपर और मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है trimmer के साथ 2, 3, 4 सालों से। तो ऐसे में मेरे पास यहाँ पे ये दो trimmer है जो कि एक सस्ता वाला है और एक थोड़ा उससे महंगा है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा कि trimmer बाय करने से पहले आपको कौन कौन से पॉइंट कंसीडर करने चाहिए। और दोस्तों अगर आप भी सलून में जाके थक चुके हैं, लाइनिंग में बैठ बैठ के थक चुके हैं और फिर आप इंतज़ार करते हैं अपनी बारी आने का, तो ऐसे में trimmer आपके लिए बेस्ट है। क्यों? क्योंकि ऐसे कोविड टाइम पर बाहर जाना खतरे से खाली नहीं है। तो ऐसे में trimmer हमें अलाउ करता है कि हम कभी भी कहीं भी कैसे भी टाइम पे हम ट्रिमिंग कर सकते हैं अपने घर के अंदर अपने अकॉर्डिंग। तो ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया दोस्तों ताकि मैं आप लोगों के सारे डाउट क्लियर कर पाऊँ। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस जरूर करना ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियोस बनाता रहूँ। तो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। तो शुरू करने से पहले दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है सौरभ और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Shopping Bazar. तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं trimmer की वर्किंग की trimmer की वर्किंग कैसे होती है। एक trimmer के अंदर एक लिथियम आयन बैटरी, मोटर और उसके जो ब्लेड्स होते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। तो लिथियम आयन बैटरी मोटर को रन करती है और मोटर trimmer में लगे जो ब्लेड्स होते हैं उनको लीनियर मोशन में रन करती है और बाल जैसे ही आपके ब्लेड्स के बीच में आएंगे तो वो लीनियर मोशन में चल रहे ब्लेड्स आपके जो हेयर्स हैं बियर्ड के उसको ट्रिम करने का काम करते हैं। और वहीं पे आपको जो अटैचमेंट या कॉम मिलती है trimmer के साथ वो आपकी हेल्प करते हैं आपकी बियर्ड की लेंथ सेटिंग को एडजस्ट करने में ताकि आप अपने अकॉर्डिंग अपनी बियर्ड सेट कर सकें। तो दोस्तों ये तो वर्किंग थी trimmer की कि trimmer कैसे वर्क करता है। अब यहाँ पर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको कंसिडर करने चाहिए एक trimmer को बाय करने से पहले। तो दोस्तों इन पॉइंट्स को आप प्लीज ध्यान से सुनना। फर्स्ट पॉइंट है दोस्तों बिल्ड क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी। ऑफकोर्स ये बात है, हम जब trimmer लेते हैं तो उसका डिजाइन मैटर करता है, उसकी ग्रिप मैटर करती है, उसका स्टाइलिश लुक मैटर करता है। तो ऐसे में आप वो भी देखें, लेकिन साथ में ये भी देखें कि उसकी जो बिल्ड क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी है क्या वो वाटर में भी उतनी ही एफिशिएंट है। तो आपको ये पॉइंट जरूर कंसिडर करना चाहिए। सेकंड पॉइंट है दोस्तों टाइप्स ऑफ ब्लेड। यहाँ पर मैं एग्जांपल लूंगा इन दो ट्रिमर्स का, जो कि एक सस्ता है और एक थोड़ा सा महंगा है। तो इनकी पहले मैं अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ बहुत जल्दी जल्दी। तो मैं यहाँ पर वीडियो को फास्ट कर देता हूँ। तो देखो दोस्तों ये मेरे पास दो trimmer है। ये हालांकि फ्लिपकार्ट का खुद का बनाया हुआ trimmer है और ये ब्राइट का लोकल trimmer है। अब जब ये trimmer मैंने खरीदा था, ये मैंने 300 रुपये के आसपास खरीदा था, ऐसे ही नॉर्मल चेक करने के लिए कि trimmer की वर्किंग कैसे होती है। तो इसके जो ब्लेड्स है वो काफ़ी शार्प है और वो यहाँ पे ना मेरे कट लगाते हैं, तो इसलिए मैं इसको यूज़ ही नहीं करता। इसको तो मैंने मतलब कचरे में फेंकना है एक तरीके से।
दूसरा है, मैंने सोचा इसके अल्टरनेट में मैं ये फ्लिपकार्ट का trimmer लेता हूँ, जो कि शायद से क्या पता मुझे बेटर ट्रिमिंग कर पाए, तो इसलिए मैंने ये trimmer परचेस किया। हालांकि इसकी परफॉर्मेंस और काफ़ी अच्छी है, इसकी बैटरी परफॉर्मेंस भी अच्छी है और ये जो हेयर्स कटिंग करता है काफ़ी अच्छे करता है। लेकिन कहीं ना कहीं कभी कभी आपको क्या होता है कि अगर आपकी स्किन में यहाँ कहीं ऑप्टिकल आ जाता है या उभार होता है या कभी कोई पिंपल हो या कुछ भी मतलब हो डॉट सा भी या पहले का कोई निशान हो, तो ऐसे में ये उसको कट कर देता है। तो ये मुझे कौन लगा। बाकी trimmer ठीक है, अच्छा है, नो डाउट। बेसिकली आपको trimmer के अंदर दो टाइप के ब्लेड देखने को मिलते हैं, स्टेनलेस स्टील ब्लेड और टाइटेनियम ब्लेड। अब यहाँ पर भी दो कैटेगरी डिवाइड हो जाती है, एक सस्ते trimmer और एक महंगे trimmer, ब्रांडेड trimmer. तो जैसे कि ये सस्ता trimmer है, इसकी जो ब्लेड क्वालिटी ना बहुत ही घटिया है, मतलब आप इससे हेयर ट्रिम नहीं कर सकते बिल्कुल भी। क्यों? क्योंकि इससे जब मैंने हेयर ट्राई किया था ट्रिमिंग करने का, तो वहाँ पे मेरी स्किन कट लग गए, मेरे हेयर पुलिंग होने लगी, मुझे रैशेस फील हुए, साथ ही साथ स्किन इन्फेक्शन के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। इसलिए मैंने ये सस्ता trimmer लिया था ताकि मैं आपको वीडियो में बता पाऊँ कि एक सस्ता trimmer कैसे काम करता है। दूसरा दोस्तों महंगा trimmer, ये इतना महंगा भी नहीं है, 600-700 रुपये का trimmer है, लेकिन इसकी एफिशिएंसी काफ़ी अच्छी, वर्किंग काफ़ी अच्छी, नो डाउट। लेकिन कहीं ना कहीं ये भी थोड़ी बहुत हेयर पुलिंग करता है। इसने मेरे सुबह मैं ट्रिम कर रहा था, स्किन कट लगा दिया, आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे। और बात करूं दोस्तों trimmer की ब्लेड्स की, तो जो महंगे trimmer होते हैं उनमें आपको स्किन पुलिंग नहीं मिलेगी, रैशेस देखने को नहीं मिलेंगे, आपकी स्किन कट देखने को नहीं मिलेंगे और साथ ही साथ आपको स्किन इन्फेक्शन से भी सेफ्टी मिल जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि एक trimmer के अंदर उसका ब्लेड ही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जो हमारी स्किन को टच करता है, तो इसलिए हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना चाहिए। थर्ड पॉइंट है दोस्तों प्रिसीजन ऑफ trimmer. बेसिकली हमें क्या होता है, जब हम ट्रिम करते हैं तो हमें यहाँ एज टू एज क्लीननेस चाहिए होती है, शार्पनेस चाहिए होती है, यहाँ पे चिन पे, जॉ लाइन पे, हर जगह पे, और इवन यहाँ पे स्पेशली यहाँ पे। तो ऐसे में trimmer का प्रिसीजन बहुत मैटर करता है। तो जितना ज़्यादा कम प्रिसीजन होगा उतनी ही स्मूथ और शार्पनेस आपको ट्रिमिंग में मिलेगी बियर्ड की। तो मार्केट में आपको 0.2 से लेके 2 mm तक के प्रिसीजन वाले trimmer देखने को मिल जाते हैं। और वहीं आपको बियर्ड के हेयर्स की लेंथ जो है ज़्यादा चाहिए तो ऐसे में आप एक trimmer के साथ अटैचमेंट यूज कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है दोस्तों trimmer की बैटरी। बेसिकली trimmer के अंदर जो होता है, जितने भी trimmer आते हैं उन सबके अंदर लिथियम आयन बैटरी लगी होती है AA size की। अब AA यहाँ पे बैटरी का साइज होता है और ये जो बैटरी होती है लिथियम आयन बैटरी, ये एक तो फास्टली चार्ज हो जाती है और साथ ही साथ आपको लॉन्गर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करती है, जिसकी वजह से इस AA lithium ion battery का इस्तेमाल इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स में सबसे ज़्यादा होता है। और तभी आपको कंपनीज फास्ट चार्जिंग जैसे ऑप्शन देती है trimmer के अंदर, या 5 मिनट 1 ट्रिम जैसा ऑप्शन देती है इन ट्रिमर्स के अंदर। अब फिफ्थ पॉइंट है दोस्तों corded versus cordless versus hybrid trimmer. अब कॉर्डलेस और कोडेड का मतलब तो आपको सभी को पता है, ये कॉर्डलेस है और ये कोडेड है। इसको मैं कहीं भी ले जा सकता हूँ, ट्रैवल पे कभी भी ले जा सकता हूँ, कहीं भी मेरे को जाना हो आराम से चार्ज किया, कभी भी ट्रिम कर लिया।
लेकिन ये जो कॉर्ड trimmer है इसे ना तो मैं ट्रैवल में साथ ले जा सकता हूँ, साथ में मेरे लिमिटेशन है कि जब मैं इसको लाइट में प्लग में लगाऊंगा तो अभी मैं इसको ट्रिम कर पाऊँगा, अपने यूज़ कर पाऊँगा। साथ ही साथ अगर लाइट चली गई तो मैं इसका काम ही ख़त्म है फिर तो, लाइट में तो ये चलना ही नहीं है बिना लाइट के तो। लेकिन ये चार्ज हो जाएगा और आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। अब इन दोनों को आप हटा दीजिए, साइड में कर दीजिए। कंपनी ने क्या करा, नई टेक्नोलॉजी ला दी, हाइब्रिड trimmer. अब हाइब्रिड trimmer में क्या होता है कि आप जब उस trimmer को इस्तेमाल करते हैं, ऐसे में अगर आपकी बैटरी डाउन हो जाती है trimmer की और आपको इमरजेंसी में कहीं जाना हो, शादी में, फंक्शन में, कहीं भी या गर्लफ्रेंड से मिलने, जैसे ही आप उसे चार्जिंग पे लगाएंगे वो इंस्टेंट वर्क करना स्टार्ट कर देगा और आप उसे वापस से चार्ज करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे में हाइब्रिड trimmer दोनों तरीके से काम करता है, विद वायर भी और विदाउट वायर भी। अब 6 पॉइंट है दोस्तों, length setting in trimmer. Basically आपने कभी भी सर्च किया होगा तो आपको मार्केट में या ऑनलाइन दो टाइप के trimmer देखने को मिलते हैं। पहले जिनके साथ आपको एडजस्टेबल लेंथ सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, वहाँ पे एक डायलर या रोलर होता है जिससे आप अपनी लेंथ सेटिंग एडजस्ट कर सकते हैं विद लिमिटेड अटैचमेंट, जिसके साथ आप सिर्फ बियर्ड ट्रिम कर सकते हैं। और वही दूसरे trimmer होते हैं दोस्तों, ये ऑन ऑफ बटन वाले trimmer. इसमें आपको कोई डायलर नहीं मिलता है, लेकिन ये ऑन ऑफ का बटन मिलता है। लेकिन इसमें फायदा ये है कि आपको बहुत सारे अटैचमेंट देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से आप अपनी नोज के हेयर ट्रिम कर सकते हैं, बियर्ड ट्रिम कर सकते हैं, अपनी बॉडी ग्रूमिंग कर सकते हैं, अंडर आर्म्स क्लियर कर सकते हैं, साथ ही साथ अपनी हेड ट्रिमिंग कर सकते हैं। आप इससे हर तरीके की ट्रिमिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों कि आप जब भी कोई trimmer लें, मल्टीपल अटैचमेंट वाले trimmer लें, मल्टी ग्रूम trimmer लें, ना कि आप लेंथ एडजस्ट सेटिंग वाले trimmer लें जिसे सिर्फ आप बियर्ड ही सेट कर सकते हैं। 7 पॉइंट है दोस्तों, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इन trimmer. अब यहाँ पर कुछ 3-4 टेक्नोलॉजी है जो trimmer के अंदर आई है। अब उसके कुछ फायदे भी हैं और कुछ नुकसान भी है, मैं आपको बता देता हूँ। तो फर्स्ट है दोस्तों लेजर टेक्नोलॉजी। फिलिप्स का ये जो trimmer आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसके अंदर आपको लेजर टेक्नोलॉजी मिलती है जो आपकी ट्रिमिंग को शार्पनेस देने में हेल्प करती है, आपको आइडिया देती है कि आपको कैसे ट्रिम करना है, आपकी स्किन पे एक रिफ्लेक्शन डाल के लेजर लाइट का। अब इस trimmer से आपकी ट्रिमिंग अच्छी हो ना हो, लेकिन इसका जो trimmer का प्राइस है ना वो काफ़ी अच्छा हो गया है। तो ये trimmer काफ़ी महंगे आते हैं, अगर आप कंसिडर करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सेकंड टेक्नोलॉजी दोस्तों, vacuum technology in trimmer. Screen पे ये जो trimmer दिख रहा है फिलिप्स का, इसके अंदर आपको वैक्यूम टेक्नोलॉजी मिल जाती है। जब आप बियर्ड ट्रिम करते हैं तो ऐसे में इसका जो वैक्यूम है आपके सारे बालों को सक कर लेता है ताकि आपका फ्लोर मेस ना हो, गंदा ना हो। अगर आप इस trimmer को कंसीडर करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीसरी टेक्नोलॉजी दोस्तों, लिफ्ट एंड ट्रिम टेक्नोलॉजी। अब इस टेक्नोलॉजी का मतलब है कि ये जो trimmer है इस पे मैं जैसे ही ये अटैचमेंट लगाता हूँ, ये अटैचमेंट मैंने लगा दिया, अब इसको जो ये लिफ्ट एंड ट्रिम का मतलब है कि ये जो मैंने कॉम्ब लगाया, अब जैसे मैं इसे यूँ मूव करूँगा रन करके, तो ये जो trimmer का कॉम्ब है ये मेरे हेयर्स को लिफ्ट करेगा और ये जो ब्लेड है ये मेरे हेयर्स को ट्रिम करेगा।
तो ये तो trimmer का वैसे प्राइमरी काम है, इसको कंपनी ने टेक्नोलॉजी का नाम दे दिया बस। फोर्थ पॉइंट है दोस्तों कि आपने कभी ऑनलाइन सर्च करा होगा या आप कर रहे हैं trimmer के बारे में, तो वहाँ पे आपको एक टर्म सुनने को मिलती है, देखने को मिलती है, ड्यूरा पावर। इसका मतलब होता है कि वो जो trimmer है उसके जब ब्लेड रन होते हैं लीनियर मोशन में तो उसके बीच में फ्रिक्शन क्रिएट होता है, तो उस फ्रिक्शन की वजह से बैटरी और जो मोटर है उसके डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये टेक्नोलॉजी उस ब्लेड के बीच में होने वाले फ्रिक्शन को रिड्यूस कर देती है और आपकी बैटरी और मोटर को ओवरलोड होने से बचाती है trimmer की। 8 पॉइंट है दोस्तों वाटर रेजिस्टेंट trimmer. अब बेसिकली इसमें भी आपको दो टाइप के trimmer देखने को मिलते हैं, एक जिनका हेड वॉशेबल होता है और दूसरे जिनकी पूरी बॉडी वॉशेबल होती है। तो यहाँ पे दोनों के प्रोज एंड कॉन्स है। अगर आप एक हेड वॉशेबल trimmer लेंगे तो आप उसको नहाते टाइम यूज़ नहीं कर सकते, और वहीं आप एक बॉडी वॉशेबल IPS 6 या 7 रेटिंग वाला trimmer लेंगे तो आप उसे नहाते टाइम भी यूज़ कर सकते हैं आराम से। तो ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। 9 पॉइंट है दोस्तों trimmer अटैचमेंट के आपको trimmer के साथ कितने अटैचमेंट मिलते हैं और कौन कौन से अटैचमेंट मिलते हैं, आपको ये भी चेक कर लेना चाहिए। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट अटैचमेंट होते हैं उनके बारे में यहाँ पर मैं बता देता हूँ। फर्स्ट है दोस्तों फॉइल शेवर। ये अटैचमेंट आपकी बॉडी ग्रूमिंग के लिए सबसे बेस्ट है अगर आपको बॉडी ग्रूमिंग करनी है तो। साथ ही साथ ये आपको एक स्मूथ और बेटर एक्सपीरियंस देता है अगर आप अपनी बियर्ड ट्रिम करते हैं और बाद में फॉइल शेवर का यूज करके आप अपने हेयर्स को स्मूथनेस दे सकते हैं स्किन को। दूसरा इंपॉर्टेंट अटैचमेंट है दोस्तों नोज और ईयर अटैचमेंट। तीसरा है दोस्तों व्हाइट trimmer कॉम, जो कि आप अगर हेयर ट्रिमिंग करना चाहते हैं अपने हेड के तो उसके लिए सबसे बेस्ट है। फोर्थ है दोस्तों प्रिसीजन trimmer. ये trimmer आपके चिन, लिप्स और मुस्टैच की जो शार्पनेस होती है सेटिंग, उसके लिए सबसे बेस्ट है। और बाकी आपको मल्टीपल लेंथ सेटिंग के लिए अटैचमेंट मिल जाते हैं trimmer के अंदर, जैसे मुझे इसके साथ मिले हुए हैं बहुत सारे, जैसे 3 mm, 6 mm, 9 mm के। 10th point है दोस्तों वारंटी और मेंटेनेंस। बेसिकली आपको trimmer के ऊपर 1 साल से लेकर 3 साल तक की वारंटी देखने को मिलती है। ये वेरी करता है कंपनी टू कंपनी। बात करूं मेंटेनेंस की तो आप trimmer को 3 से 4 बार यूज़ करने के बाद उसका जो हेड है उसको ब्रश से क्लीन करें, साथ ही साथ उसमें ऑयलिंग करें। ऑयलिंग करने से क्या होगा, जो trimmer के जो ब्लेड है लीनियर मोशन में रन होते हैं तो उसके बीच में होने वाला फ्रिक्शन जो है ऑयल की वजह से रिड्यूस हो जाता है और इसकी वजह से आपके trimmer की बैटरी और मोटर सेफ रहती है। हालांकि कंपनी इसको ड्यूरा पावर टर्म का नाम दे देती है, कंपनी का तो क्या काम है, कोई भी टेक्नोलॉजी अच्छी लगी उसका नाम दे दिया। बस आपको इन मार्केटिंग स्ट्रेटजीज से बचना है, इन मार्केटिंग गिमिक से बचना है और उसके लिए आपको क्या करना है, Shopping Bazar को सब्सक्राइब। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये वो कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो आपको एक trimmer बाय करने से पहले जान लेने चाहिए थे और अब जान भी चुके हैं। नाउ अब आपके लिए क्लियर हो गया होगा कि आपको कौन सा trimmer लेना चाहिए। अगर दोस्तों अभी भी आपका कोई डाउट है trimmer से रिलेटेड तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके सारे कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और मेरी रिकमेंडेशन के जो best trimmer है, सबसे बेस्ट जो मल्टी ग्रूम trimmer है या फिर सिंगल लेंथ सेटिंग वाले trimmer है बेस्ट कैटेगरी वाइज, उनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और दोस्तों ये वीडियो को पसंद आया, हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियो लाता रहूँ। तो मिलते हैं और किसी वीडियो में। Thanks for watching Shopping Bazaar.